हेलो फ्रेंड्स, welcome back आपके अपने चैनल Bass Chak Propertyz पे। दोस्तों, जैसी आपकी डिमांड थी ना या जैसा आपका मन था वैसी आज आपको मैं चीज़ कुछ दिखाने वाला हूँ। एक तो इंडिपेंडेंट हाउस, दूसरा गेटेड हो और तीसरा एक अच्छी खूबसूरत लोकेशन पे हो। तो तीनों चीज़ों आपको यहाँ पर हम आज दिखाने वाले हैं। तो चंडीगढ़ के बिल्कुल पास है, खरड़ के अंदर आपको मिलने वाला है, ग्रेटर मोहाली का पार्ट आपको खरड़ यहाँ पर मिल जाता है। और घर आपके काफ़ी अच्छे खासे स्पेशियस हैं, हंड्रेड स्क्वायर यार्ड है, लेकिन इसका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से किया गया, आपको रूम साइज़ यहाँ पर वाकई काफ़ी अच्छे खासे मिलने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और चलते चलते मैं सारी बातें करूँगा। लोन फैसिलिटी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, अप्रूव्ड लोकेशन रहेगी आपकी, ईजिली आप इसको डाउन पेमेंट पे ले सकते हैं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं और बाकी सारी बातें वहीं से शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैं खड़ा हूँ बिल्कुल आपके होने वाले घर के सामने, जो कि गेटेड सोसाइटी में रो हमारी पूरी यहाँ पर तैयार हो रही है और कुछ ही दिनों में आपको ये घर मिलने भी वाले हैं। तो फ्रंट यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल हंड्रेड एंड फोर गज के अंदर आपको मिल जाता है। अठारह फीट का फ्रंट है और अठारह के अंदर आप देखेंगे काफ़ी कुछ आपको यहाँ पर अलग मिलने वाला है। तो फ्रंट एलिवेशन आपको सी मिलेगा, जिसके अंदर एक तरफ आपको स्ट्रिप डिज़ाइन मिलेगा, नीचे की तरफ लाइट कलर्स का यूज़ किया गया है, एक तरफ आपको टाइल्स के साथ अलग आउटलुक मिलने वाली है और प्लस स्टेनलेस स्टील और ग्लास के साथ फिनिश आपको मिलेगी बालकनी की। वहीं हमने नीचे की तरफ देखते हैं तो ग्रे लुक्स के अंदर आपको आपका जो है गेट मिलता है, सेम पैटर्न के अंदर आपको टाइल वर्क मिलता है जैसा हमने ऊपर की तरफ देखा था आपके पिलर्स के ऊपर, और प्लस ये एक अलग पैटर्न आपको यहाँ पर सामने की तरफ नज़र आता है। तो फ्रंट लुक्स वाकई काफ़ी अच्छी खासी हैं और मैं बता दूं यार कि अपना बिल्कुल ये अफोर्डेबल घर है, तो बेफिक्र हो जाओ, घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हम पता नहीं क्या कुछ दिखा देंगे। तो यहाँ से थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं, अपनी पार्किंग देखते हैं। गेट देखिए कितने हैवी और काफ़ी बड़े बड़े हैं और ओपन करते आपके सामने जो पार्किंग है वो काफ़ी अच्छी खासी है। ईजिली आपके अगर बड़ी गाड़ी है ना सिडान, तो दिल खोल के यहाँ पर लगा सकते हो। और मेरे पास यहाँ पे दोनों ऑप्शंस रहेंगे, स्टेयर्स अंदर से अगर आप खुले दिल से रहना चाहते हैं और स्टेयर बाहर से अगर आप रेंट आउट करना चाहते हैं, तो दोनों ऑप्शन आपको यहाँ मिलने वाली है। टू व्हीलर्स आपके यहाँ पर लगने वाले हैं। और इस तरफ आपको जो देखेंगे आउटलुक के अंदर आपको जो है कॉर्नर विंडो यहाँ पर नज़र आएगी, ताकि जो लाइट है अंदर पूरी प्रॉपर आए, खुल के आए पूरे घर के अंदर। और सेकंड एक बड़ी सी विंडो आपको इस तरफ यहाँ पर नज़र आने वाली है। और इस विंडो के साथ ही आपके पास एक बड़ा सा गेट है जो कि चॉकलेट लुक्स के साथ आपको मिलता है, प्लस यहाँ पर वायर मैश भी मिलने वाला है और एक शानदार सा हैंडल। तो चलिए ओपन करते हैं और देखते हैं जितनी खूबसूरत ये बाहर से लग रही है क्या अंदर से भी वैसे ही कुछ हमें नज़र आता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक हल्का सा स्ट्रिप डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। माफ़ी चाहूँगा, स्ट्रिप्स आपके यहाँ पर दी गई हैं डिज़ाइन के अंदर जो कि स्टेनलेस स्टील के साथ हैं। और इस तरफ आपका हैंडल है, वाइट डोर है, अगेन आपका यहाँ पर फ्लश डोर हमें मिल जाता है। तो इसे ओपन करते हैं।
और इसे ओपन करते ही हम पहुँचते हैं बिल्कुल आपके ड्राइंग एरिया के अंदर, जहाँ पे ड्राइंग और डाइनिंग दोनों आपको मिलने वाले हैं और बड़ी अच्छी सेटिंग यहाँ पर नज़र आ रही है। ईजिली मुझे इतना भी अंदाज़ा है कि जब आप यहाँ पर अपनी सेटिंग करेंगे तो बहुत आराम से यहाँ पर होने वाली है। तो एक बड़ी अच्छी चीज़ होती है जब अंदर आने के बाद ना आपको एक स्पेस चाहिए होती है, वो आपको यहाँ मिल जाती है। एक बड़ा सोफ़ा सेट है, वहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी वॉल आपकी कवर है एल शेप के अंदर। दूसरा एक बड़ी सी हमने जो है एक्स्ट्रा कुशन चेयर यहाँ पर रखी है ताकि आप इस चीज़ का पूरा मज़ा ले सके। तो चीज़ें आपको यहाँ पर पूरी प्रॉपर मिल जाती हैं। तो हमारे पास जो ड्राइंग एरिया वो साढ़े सत्रह का आपको यहाँ पर ड्राइंग एरिया मिल जाएगा। साढ़े सत्रह एक अच्छा साइज़ यहाँ पर मिल जाता है, साढ़े सत्रह बाई तेरह, क्योंकि ऑलमोस्ट जो है ये स्क्वायर साइज़ आपको पड़ जाता है। और इसके अंदर हमने जो है एक तरफ आपको जो आपकी जो सीलिंग है वहाँ पर एक अच्छा डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर बिल्कुल प्रीमियम लुक्स आपको मिलती है। यहाँ पर ऐसा नहीं कि हल्की फुल्की कोई चीज़ मिलेगी। स्टेयर्स अंदर से हैं तो तकरीबन ना ये एरिया थोड़ा सा वेस्ट होता तो हमने वेस्ट नहीं होने दिया। इस तरफ आपका इजीली जो है डाइनिंग टेबल आपका आ जाएगा, प्लस इस वॉल को आप जैसे मर्जी यूज़ कर सकते हैं। स्टोरेज आपके पीछे यहाँ पर बहुत अच्छी आने वाली है। स्टोरेज में भी आपको और भी बहुत सारी दिखाने वाला हूँ, क्योंकि स्टोरेज की बात होती है कि कई बार मिस हो जाती है, वो यहाँ पर मिस नहीं होने वाली। और ठीक इस ड्राइंग डाइनिंग के साथ ही आपका जो है यहाँ पर किचन आ जाएगा, जो कि एल शेप के अंदर है। ग्रेइश लुक हमने दी हुई है, बिल्कुल फाइन टोन आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं और हैंडललेस है, हैंडललेस नहीं एफर्टलेस भी है बिल्कुल। डबल टोन आपको मिलने वाला है अंदर बाहर और डबल लैमिनेशन आपकी यहाँ पर रहेगी। और जैसे आप देख रहे हैं बड़े बड़े साइजेस हैं और बिल्कुल प्रैक्टिकल चीज़ है कि जितना मर्जी आप सामान यहाँ पर रखें बेफिक्र होकर, और बड़े से बड़ा रखें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बीच में आपकी जो जगह रहेगी चिमनी के लिए रहने वाली है। ठीक इसके बाद नीचे आपको एक लाइट कलर के टाइल वर्क आपको मिलने वाला, उसके बाद आपका जो है काउंटर पूरा रहेगा जो कि घूम के इस तरफ आया था, जहाँ पर आपका स्टेनलेस स्टील का सिंक आपको मिल जाता है। और इस सिंक के साथ आपको जो टैप्स हैं वो एक अच्छे खासे मिल जाएंगे जो कि ब्रांडेड रहने वाले हैं। और डीप आपका जो है सिंक रहेगा, साउंडलेस है बिल्कुल, बिल्कुल विंडो के साथ है ताकि लाइट जो है पूरी यहाँ पर अंदर आए, वो हर तरह से आपके पास आने वाली है। और दोस्तों टोटल जो है हमारे पास 11 फीट की स्पेस है हमारे किचन के अंदर, तो इसके अंदर और भी कुछ आप अगर आप करना चाहते हो तो बहुत कुछ हो सकता है। वैसे हम अपनी तरफ से पूरा प्रॉपर करके देखते हैं, क्योंकि जब यहाँ तक आ जाती है किचन आपकी तो ईजिली आपका फ्रिज आने के बाद एक पूरी एल शेप के अंदर बड़ा अलग स्पेस जो है वो आपका आ जाता है। तो बड़े से बड़ा फ्रिज भी हो तो यहाँ तक आपका आ जाएगा। उसके बाद आपकी स्टेयर्स जो अंदर से बड़ी अच्छी आउटलुक आपको दे देती हैं। तो इजीली ना जब होता है कि हमने घर के अंदर रहना है, देखिए एक तो फ्लैट के रेट के अंदर आया था आपका ये घर, सेकंड ये होता है कि हमने होता है छुट्टी वाला दिन है, कई बार होता है कि गर्मियों का दिन होते हैं, हम नहाए धोए तो होते नहीं है, ऊपर नीचे जाना होता है, सोच रहे होते हैं कि बाहर की तरफ अगर स्टेयर्स होंगी तो बाहर कैसे जाएंगे, तो अंदर ही अगर हम ऊपर नीचे हो रहे हैं ऊपर वाले बेडरूम से नीचे की तरफ, तो वह वो फिक्र भी नहीं होती। तो उसके बाद हम चलते हैं अपने फर्स्ट बेडरूम की तरफ।
तो आप यहाँ पे देखिए, आपकी लंबाई चौड़ाई वाकई काफ़ी अच्छी खासी है और एक अच्छी स्पेस का एहसास जो है यहाँ पर पूरा प्रॉपर हो जाता है। तो यही बात मैं आपको शुरू में कह रहा था कि स्पेस अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पर हमारे पास तेरह फीट बाई ग्यारह फीट की जगह है और आप ये देखें कि तेरह बाई ग्यारह में हमने सिर्फ एक बेड लगाया और कुछ भी नहीं लगाया, क्योंकि हमने आपका ड्रेसिंग कहीं अलग कर दिया यहाँ से। तो तकरीबन जैसे डेढ़ सौ गज की कोठी होती है, डेढ़ सौ गज का एरिया होता है, वहाँ पर भी आपको यही स्पेस मिलती है या फिर कई बार इससे कम हो जाती है। तो लेकिन यहाँ आपके पास जो जगह है वो पूरी यूजेबल आपको अच्छी खासी मिल जाती है। तो ठीक इसके इस तरफ देखेंगे तो आपको इतनी बड़ी विंडो मिलती है। आप देख सकते हैं साइज़ काफ़ी अच्छा खासा है, पूरी वॉल ही तकरीबन हमने यहाँ पे कवर की है आपके हिसाब से, ताकि जो लाइट का जो मज़ा होता है वो पूरा आप ले सके। तो ये जगह भी, ये चीज़ भी आपने बहुत जगह मिसिंग देखी होगी, लेकिन आज आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर नज़र आ रही हैं। और सीलिंग पर एक अच्छा डिज़ाइन वो आप हर रूम के अंदर देखेंगे। कंसील लैम्प्स है, थीम लैम्प्स है और एक अच्छा आउटलुक है, ताकि आपको जब भी इतनी बार भी आप अपने बेड पे बैठे तो एक अच्छा एहसास आपको हो यहाँ पर। तो चलिए इसके साथ ही थोड़ी सी जगह आपको यहाँ मिलती है जहाँ पे हमने वार्डरोब्स आपकी पूरी एडजस्ट की हैं, बिल्कुल ऊपर तक रखी हैं। और पैटर्न देखेंगे तो बिल्कुल अच्छा आपको मिलेगा यहाँ पर सनमाइका का। और स्टोरेज यहाँ पर आपके पास काफ़ी अच्छी खासी है। देखिए नीचे से ऊपर तक है, तीन पल्ले आपको मिल जाएंगे और काफ़ी बड़ी बड़ी आपकी जगह जो यहाँ पर आपको मिल जाती है। डबल लेमिनेशन यहाँ भी आपके पास रहने वाली है। इसके बाद यहाँ पर हमने आपके लिए अलग से स्टोरेज रखी है, तो पूजा रूम है या फिर स्टोर बनाना है तो वो आप बना सकते हैं। एक आपके पास जगह आ जाती है स्टेयर्स के नीचे, सेकंड यहाँ पे आ जाती है, तो काफ़ी अच्छी खासी स्टोरेज है। उसके बाद आपका वॉशरूम, और वॉशरूम में आप देखेंगे ड्यूल टोन आपको मिलने वाला, एक अच्छी लुक आपको मिल जाती है। बिल्कुल एक ना अच्छे लेवल का काम जो होता है वो आपको यहाँ पर नज़र आता है। एक अच्छी चीज़ का मतलब ये होता है कि हर चीज़ जो है एक अलग लेवल की हमें मिल जाए, ताकि वहाँ रहते हुए हमें कभी फिक्र ना हो कि कोई चीज़ ख़राब हो सकती है या फिर कुछ और हो। तो ऐसी चीज़ों में ये चीज़ों का दिक्कत नहीं आती। ठीक, इसके बाद आपका जो है यहाँ पर वॉशिंग एरिया या फिर जो है स्पेस आपको मिल जाएगी, जिसे आप बड़े आराम से यूज़ करने वाले हैं। तो ऊपर हमने जो है हल्का सा कवर अप कर दिया है। ओपन रखना चाहे तो ओपन रख सकते हैं, क्योंकि लाइट हमें चाहिए होती है। हल्की सी लाइट के हिसाब से ही हमने इसको रखा हुआ है। ज़्यादा लाइट चाहिए तो हम इसे बिल्कुल ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे मैंने शुरू में कहा था कि आपका लोन यहाँ पर इजीली हो जाता है, तो अप टू 75% तक का जो लोन है वो आपको बैंक से मिल सकता है, इजीली आप इसे अफोर्ड कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर आपकी स्टेयर्स, तो घर के अंदर जब स्टेयर्स होती हैं ना अंदर की तरफ, तो उसका अलग ही फ़ायदा होता है। और ऊपर आने के बाद तो एहसास ही अलग होता है, क्योंकि चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल चेंज हो जाती हैं, तो फील यहाँ पर बिल्कुल सुपर लग्जरी वाली आती है, लग्जरी से।
तो देखिए एक अलग ही चीज़ आपको मिलती है, एक बड़ी विंडो है ताकि लाइट जो है पूरे घर के अंदर हर तरह से रहे, हर तरफ रहे। और ऐसी विंडो जब होती है ना, आप कई बार देखते हैं कि हम पूरा फुल मून है दिन रात को, तो वहाँ से एक हल्की सी चांदनी और रोशनी जो आपके घर के अंदर आती है, नीचे तक जाती है, तो अलग ही मज़ा आता है उस चीज़ का। और वो ये सारी चीज़ें आप अपने इस घर के अंदर देखने वाले हैं। और ठीक इसके बाद हमारे पास यहाँ पे दो बेडरूम्स हैं, एक इस तरफ एक इस तरफ। तो एक कंप्लीट फैमिली के लिए काम हम यहाँ पर पूरा करने वाले हैं। मैं आपको पहले ये वाला दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जो जगह वो बारह बाई ग्यारह की रहेगी। हमने फुल साइज़ का बेड यहाँ पर लगाया। उसके बाद आप देखिए दोनों तीनों तरफ आप आराम से टहलना चाहते हैं तो टहल सकते हैं। और एक चीज़ और बता देता हूँ, हर बेडरूम के अंदर आपको एक वॉल के ऊपर जो है वॉलपेपर यहाँ पे मिल जाएगा। ये आपका घर जो रहेगा सेमी फर्निश्ड आपको मिलने वाला है, जिसमें वार्डरोब्स आपके रहेंगे, किचन के कैबिनेट्स आपके पूरे रहेंगे और वार्डरोब्स आपके बिल्कुल सीलिंग की हाइट तक रहेंगी ताकि आप प्रॉपर स्टोरेज जो कहते हैं वो आप कर सकें। आपका ऐसा ना हो कि आपने सामान लाए थे लेकिन बाहर रह गया, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है। हर बेडरूम के साथ वॉशरूम आपका अटैच रहने वाला है और सारे वॉशरूम एक प्रीमियम लेवल के आपको मिलने वाले हैं। और उसके बाद इस बेडरूम के साथ आपकी बालकनी रहेगी जो कि अटैच है और फ्रंट में है। ये सेम बालकनी जो सामने से हम जब देख रहे थे तो अलग ही लुक ये आपको दे रही थी। तो यहाँ पर आपकी ग्लास और उसके ऊपर स्टेनलेस स्टील प्लस ये आपका टाइल वर्क जब नीचे से देख रहे थे, प्लस ये वो सी एलिवेशन है जो यहाँ से घूमकर उस तरफ से घूमकर नीचे की तरफ आता है और बड़ी अच्छी जो लुक है आपके घर को दे देता है। तो चलिए वापस अंदर की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों आपके घर के आसपास कॉलेजेस भी हैं और स्कूल्स भी हैं, मार्केट भी है, हॉस्पिटल्स भी हैं। तो एक ऐसी लोकेशन पे है जहाँ पे आप चलकर भी इन सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं। तो एक अच्छी लोकेशन में है मतलब का। तो यहाँ पर हमारा सेकंड बेडरूम आ जाएगा जहाँ पे आप वाकई बड़े आराम से मज़े करने वाले हैं, क्योंकि एक तरफ बड़ी विंडो आपको मिल जाती है, दूसरा एक अच्छी स्पेस आपको मिल जाती है, बड़े साइज़ का आप बेड रखेंगे एंजॉय करने के, और सीलिंग डिज़ाइन आपको हर जगह एक अच्छा खासा मिल जाता है। तो कहने को होता है कि लाइट हर घर के अंदर आती है, लेकिन जब आपके विंडो का साइज़ बड़ा हो जाता है ना तो मज़ा अलग हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर लाइट नहीं आती, लाइट खुल के आती है अपने घर के अंदर। और ठीक इस बेडरूम के साथ आपका जो ड्रेसिंग एरिया वो हमने यहाँ पर सेट किया है। तो वार्डरोब आपकी यहाँ रहेंगी जो कि सीलिंग की हाइट तक रहेंगी, और उसके बाद यहाँ पर आपका वॉशरूम। तो ये वॉशरूम आपका कॉमन रहने वाला है, लेकिन आप देखिए एक अच्छा पीस आपको पूरे जो वॉशरूम के अंदर देखने को मिलेंगे कि लुक आपकी जो होगी हर चीज़ की एक अच्छे लेवल की होगी। वॉल माउंटेड सीट्स आपकी रहने वाली हैं, वैसे एक डिज़ाइनर आपके सिंक रहेंगे, डिज़ाइनर आपके टैप्स यहाँ पर रहने वाले हैं। और आप देख सकते हैं सनलाइट यहाँ से पूरी प्रॉपर आपके वॉशरूम के अंदर आती है। तो जो चीज़ें चाहिए होती है ना उनसे बढ़कर कुछ चीज़ें हमें यहाँ पर नज़र आती हैं। और दोस्तों किसी के सॉरी इस घर के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए हो, किसी भी तरह की जानकारी चाहिए हो तो नीचे दिए नंबर पे आप कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके इसकी डिटेल्स आप देख सकते हैं। तो वापस हम इस डोर की तरफ आते हैं और यहाँ से बाहर की तरफ, तो ये आपका है ओपन टेरेस वाला एरिया जहाँ पे आप वॉशिंग, क्लोथिंग प्लस ये जो होती है ना नेचुरल धूप होती है उसका पूरा मज़ा लेने वाले हैं। तो ये वो चीज़ें होती है जो अपने इंडिपेंडेंट हाउस के अंदर जो होता है अलग मज़े होते हैं। तो बजट आपका फ्लैट वाला है लेकिन आपको अपना इंडिपेंडेंट हाउस आपको मिल सकता है। इनकेस इन फ्यूचर आप ऊपर बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा सकते हैं। तो इस घर के अंदर जैसे स्टेयर्स आपने अंदर से देखी है तो ऐसे ही डिज़ाइन आपको मिलेंगे जिसके अंदर स्टेयर्स बाहर से होंगी। हल्का सा फ़र्क होगा लेकिन आउटलुक और इंटीरियर वो सेम कैपेबिलिटी का आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों ये अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी और अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, लाइक बनता है क्योंकि तो ऐसा घर दिखाया आपको। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्त का शेयर करना ना भूलें इस वीडियो को। दोस्तों ऐसे ही एक और घर के साथ फिर मिलूंगा, तब तक के लिए इजाज़त लूँगा। आपका दोस्त गुरविंदर, सत श्री अकाल।